हेलो दोस्तों, वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा के B.Com के Account Honours के पार्ट वन के जो स्टूडेंट हैं, आपके लिए ये वीडियो बनाया गया है। आपका हमारे चैनल RBS CLASSES Buxar पर स्वागत है। अगर आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपके लिए जो प्रश्न पत्र दिया गया है उसको हमने यहाँ पर रखने का प्रयास किया है, थोड़ा इसलिए कि इस पे किसी को कोई कन्फ्यूजन ना हो, किसी को प्रश्न पत्र मिलने में कोई परेशानी ना हो। हम देख रहे हैं कि इसका जो पेपर वन दिया हुआ है, इसका ऊपर में लिखा हुआ है B.Com Honours, Honours का क्वेश्चन है ये पार्ट वन, पार्ट वन वाले हैं ये। यहाँ पे सेशन नहीं लिखा है, लेकिन सेशन समझना है। 2019 से 2022 सेशन वाले स्टूडेंट के लिए ये क्वेश्चन अलॉट किया गया है। इसका फुल मार्क्स का है हंड्रेड, हंड्रेड मार्क्स का ये क्वेश्चन है। पेपर वन, चूँकि इस यूनिवर्सिटी में कॉमर्स में सिर्फ Account Honours ही चलता है, इसलिए B.Com वाले के लिए ये यही क्वेश्चन एकमात्र है और अन्य कोई क्वेश्चन गूगल ड्राइव पर नहीं दिया गया है। पार्ट वन के जो पेपर वन है, इसका सब्जेक्ट का नाम है फाइनेंशियल अकाउंट और दूसरा पेपर जो है उसका नाम है ऑडिटिंग। तो ऑडिट और फाइनेंशियल अकाउंट जो है ये इसके दो चैप्टर, दो पेपर हैं। नीचे लिखा है write on any one chapter, तो इससे चैप्टर से यहाँ पर किसी को कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि चैप्टर का मतलब अलग एक, एक चैप्टर से एक क्वेश्चन लिया गया है, तो आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन ही उसका मीनिंग समझना है। जिस तरह से हम लोग लॉग बुक में, खाता बुक में बुक को नहीं, वो एक कॉपी रजिस्टर होता है, उसी तरह से चैप्टर का मतलब यहाँ पर आप क्वेश्चन समझें। पहला क्वेश्चन है basics of accounting concept. Account का जो कॉन्सेप्ट है कि कैसे अकाउंट किया जाए, इसके बारे में, इस चूँकि अलग सब्जेक्ट के रूप में क्यों पढ़ाया जा रहा है, इसका क्या कॉन्सेप्ट है उसको बताना। Preparation presentation of financial statements, इसका स्टेटमेंट जो बनता है उसका कैसे प्रिपरेशन होता है, उसको कैसे प्रेजेंट किया जाता है, ये बताना। एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, और स्टेटमेंट जो होते हैं उसका कैसे एनालिसिस करेंगे ये बताना। एक चैप्टर मतलब एक क्वेश्चन का ये आंसर इसका इस तरह से लिखें कि वो सौ नंबर का बन जाए, तीन हज़ार शब्दों में लिखना है।
दस बारह पेज, पंद्रह पेज या और अच्छा से लिख सकें, अच्छे राइटिंग में लिखें। क्वेश्चन इस तरह से लिखें कि वो प्रोजेक्ट जैसा लगे कि आपने उस पर एक्चुअली मेहनत किया है। पाँच क्वेश्चन के बदले एक ही क्वेश्चन लिखना ये आसान नहीं है। इसको उस हिसाब से लिखना कि जिस तरह से एग्ज़ाम में आप पहले एग्ज़ाम दिए होंगे या जो देते हैं कि सौ नंबर का पाँच क्वेश्चन रहता था तो एक क्वेश्चन पर बीस नंबर का, तो बीस क्वेश्चन बीस नंबर के लिए जो आप आंसर लिखते थे चार पाँच पेज में, वही अब उसको पाँच गुना बढ़ा देना है। तो क्या करेंगे, बड़े बड़े अक्षरों में लिखेंगे तो इससे नहीं होगा, कंटेंट बढ़नी चाहिए, उसका डिटेल्स बढ़ना चाहिए, इसका ध्यान रखना है। क्वेश्चन इंग्लिश में दिया हुआ है, बुक हो तो अच्छी बात है, नहीं तो आप गूगल पर सर्च करके भी इसका आंसर विभिन्न वेबसाइटों पर से ले सकते हैं और उसको समझ करके सबको मिला करके फिर एक नया अपने लैंग्वेज में आप इसका आंसर लिखें। दूसरा क्वेश्चन है basic concepts of receipt and payment account. Receipt जो रसीद होता है उसका क्या कॉन्सेप्ट है। गिव एन इमेजिनरी रिसिप्ट, एक एग्जाम्पल के रूप में आप बनाएँ कि कोई कंपनी है उसका ये रिसिप्ट है। एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, जो हम देखते हैं इनकम अकाउंट और खर्च का अकाउंट, उसको यहाँ पर बताना है। एग्जाम्पल के रूप में एक डाटा तैयार करना है। प्रिपेयर एन इमेजिनरी ड्राफ्ट, और ड्राफ्ट भी बनाना है। तो ये भी प्रोजेक्ट की तरह बड़ा काम है। नहीं, दूसरा मैं basic concept of receipt and payment account, give an imaginary receipt and payment account, imaginary बताना है। तीसरा है account of non trading organisation, जो ऐसे संस्थाएँ जो व्यापार नहीं करती है उसका अकाउंटिंग कैसे करेंगे। Give details about content of income and expenditure account, और उसका डिटेल बताना है कि इनकम कैसे हो रहा है, आय के स्रोत क्या हैं और खर्च कहाँ हो रहा है। प्रिपेयर एन इमेजिनरी ड्राफ्ट, और ड्राफ्ट बनाना है। चौथा क्वेश्चन है define royalty, write imaginary account in the book of landlord and lease. तो रॉयल्टी को बताना है। इसका एक ऐसा लैंडलॉर्ड है जिन्होंने लीज पर दिया हुआ ज़मीन और उसका अकाउंट बना करके रॉयल्टी किस तरह से आ रहा है इसको शो करना है। पांचवा है give detail about partnership dissolution. Partnership अगर डिसोल्यूट कर जाता है तो उसको बताना है कि कैसे होता है। Give provision regarding insolvency of partner in the content of partnership dissolution. तो इसका प्रोविज़न क्या है उसको भी बताना है कि पार्टनर का इंसॉल्वेंसी हो जाए। तो इन पाँचों क्वेश्चन में से किसी एक क्वेश्चन का आप आंसर लिखेंगे, एक फाइल बनाएँगे।
पेपर टू में देखते हैं ऑडिटिंग में, ये भी हंड्रेड मार्क्स का है, इसमें भी वन चैप्टर लिखा है, मतलब एक क्वेश्चन को डिफाइन करना है। डिफिनेशन ऑफ ऑडिटिंग, ऑडिटिंग का, ऑडिटिंग का क्या डिफिनेशन है, इट्स ऑब्जेक्टिव एंड एडवांटेजेज, इसका क्या ऑब्जेक्टिव, क्या उद्देश्य है और इसके क्या लाभ हैं उसको बताना है। Disclose qualities of good auditor, एक गुड ऑडिटर जो होते हैं उनकी क्या क्वालिटी होती है उसको बताने के लिए कहा, डिस्क्लोज करने के लिए, ओपन करने के लिए कह रहा है। दूसरा क्वेश्चन है define internal check, internal check क्या है, give its object and advantages, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसका क्या उद्देश्य है, इसका क्या एडवांटेज है वो बताना है। Give its effectiveness in different departments of a business organisation, एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, संस्थाएँ हैं, उसके विभिन्न डिपार्टमेंट में, विभागों में इसका क्या प्रभाव है उस इंटरनल चेक का, इसको बताना है। तीसरा क्वेश्चन है write distinction between revenue and capital expenditure, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है उसको बताना। Write details about different types of reserves, auditors view about different type of reserves, reserve कितने टाइप के होते हैं उसको बताना और इस रिजर्व के बारे में ऑडिटर्स का क्या व्यू होता है इसको भी डिफाइन करना, बताना। चौथा क्वेश्चन है give provisions regarding appointment, remuneration and duties of auditor of company. किसी कंपनी का जो ऑडिटर अपॉइंट किया जाता है वो कैसे होता है, क्या प्रोविजन है उसका, क्या नियम है, उसका रेमुनरेशन कितना होता है, कितना उसको बिल मिलता है, पेमेंट कितना उसका किया जाता है और उसकी ड्यूटीज क्या है, क्या काम है उसका, उसको बताना। बहुत अच्छी क्वेश्चन है ये। पांचवा है give provisions regarding audit of final accounts of a company. एक कंपनी का जो फाइनल अकाउंट है उसका क्या ऑडिट करने के लिए क्या प्रोविजन है वो बताना। Divisible profits and capital profits, दो तरह के जो प्रॉफिट हैं इसमें क्या डिफरेंस है, दोनों को सेपरेटली डिटेल्स में वर्णन करना। तो ये ऑनर्स के क्वेश्चन हुए। इन पांच में से भी एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आपको अच्छा बुझाएगा और उसका एक अलग फोल्डर बनाएंगे। तो इस तरह से आपको दो फोल्डर बना, B.Com का ऑनर्स के लिए पेपर वन, पेपर टू का, इसको अपने विभाग में आप जमा करेंगे। Okay, thank you.